कुर्सी की सत्ता हर किसी को भाती है, क्योंकि जो काबिज हो जाते हैं कुर्सी पर वो कहलाते हैं भाग्य विधाता। चाहे वो राज्य के लिए विधानसभा चुनाव हो या देश के लिए लोकसभा का चुनाव, हर कोई कुर्सी पे काबिज होना चाहता है और होना भी लाजमी है, क्योंकि ये एक पाँच वर्षीय योजना के तहत होता है। पाँच साल के लिए नेता चुने जाते हैं। इस पाँच सालों में कितना काम होता है ये खुद ब्यौरा वो देते हैं, लेकिन कब? जब चुनाव आता है। चुनाव से पहले क्या नया क्या पुराना, ये हर चीज़ें गुम रहती है, कागजों पे दिखती है, लेकिन मौखिक तौर पर यह कब बयां होता है? जब नज़दीक आता है माहौल ए चुनाव। नमस्कार, स्वागत है आप तमाम लोगों का news Bihar के YouTube channel Bharat live में। लगातार Bihar में बयानबाजी तेज हो रही है, ऐसे में ताल ठोक दिया था AnantSingh ने मुंगेर से। अब AnantSingh ने मुंगेर से ताल क्या ठोका, एक टिकट कट गया। किसका? तो वीणा सिंह का। वीणा सिंह कौन है? तो वीणा सिंह सूरजभान सिंह की पत्नी है। सूरजभान सिंह एक दिग्गज नेता हैं लोजपा के। इस वक्त लोजपा महागठबंधन को टारगेट पर ले रही है। लेना भी लाजमी है क्योंकि एनडीए में है। एनडीए में नीतीश कुमार का जैसा 36 का आंकड़ा चल रहा है महागठबंधन के हर एक घटल दल से, क्योंकि जीतन राम मांझी वहाँ हैं जो कि पहले जेडीयू में थे, रालोसपा थे जो एनडीए में थे, और सबसे बड़ा घटक दल आरजेडी, क्योंकि इनके साथ नीतीश कुमार सत्ता में काबिज हुए थे 2015 के विधानसभा चुनाव में। अब वीणा सिंह का टिकट कटता दिख रहा है क्योंकि लोजपा से ये सांसद हैं, लेकिन जब से AnantSingh ने ताल ठोक दी है मुंगेर के लिए, उसके बाद वहां की उम्मीदवारी अब ललन सिंह के पास है। ललन सिंह जेडीयू से लगातार अपने नेता का होने का फर्ज अदा कर रहे हैं, बयानबाजी कर रहे हैं और अच्छे पकड़ के साथ जेडीयू में काफ़ी लंबे समय से हैं। और होना भी लाजमी है क्योंकि AnantSingh 2015 के विधानसभा के पहले ही जेल चले गए थे। अब एक बड़ा प्रतिद्वंदी समझा जा रहा है AnantSingh को और ललन सिंह को। ऐसे में जिसका टिकट कट गया वो हैं लोजपा से सांसद वीणा सिंह। वीणा सिंह लोजपा में है, लोजपा भी इस वक्त एनडीए में है और जेडीयू भी एनडीए में है, लेकिन क्या ये कुर्सी का कैसा माहौल बना जिसमें अपने के लिए अपनों का ही सीट काट दिया गया। काफ़ी अच्छे काम किए हैं वीणा सिंह ने अपने क्षेत्र में, इससे कोई कल्टी नहीं मार सकता, कोई कट्टी नहीं काट सकता, लेकिन क्यों इस कल्टी और कट्टी के चक्कर में वीणा सिंह का ही टिकट कट गया। खैर, ललन सिंह अब दावेदारी मजबूती से पेश करेंगे एनडीए के लिए, वहीं ताल ठोक दी है AnantSingh ने। तो देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में अगर महागठबंधन AnantSingh को टिकट देती है या फिर AnantSingh निर्दलीय खड़े होते हैं, तो ये बड़ा रोचक होगा, क्योंकि जब विधानसभा का चुनाव हुआ था उस वक्त AnantSingh जेल में होते हुए भी रिकॉर्ड बीस हज़ार वोटों से जीते थे और इन्होंने कोई प्रचार नहीं किया था और मौखिक तौर पे कहा था कि बीस हज़ार वोटों से जीतना मेरा तय है। और अब जब एमपी के लिए उन्होंने मुंगेर से दावेदारी ठोक दी है, इस पर भी उन्होंने कहा है कि तीन चार लाख वोट से तो हमें आराम से जीतबे। तो देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि जो हमें जीतबई का फॉर्मूला उन्होंने कहा है तीन चार लाख वोटों से, अगर तीन चार लाख वोट से वो जीतते हैं तो जाहिर सी बात है सामने वाले की जमानत जब्त हो जाएगी। आप जुड़े रहे Bharat Live टीवी के इस Youtube चैनल से। धन्यवाद।
हमारे Facebook पेज को लाइक करें, Twitter पर फॉलो करें news bihar लाइव और साथ ही साथ हमारे Youtube चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।